नमस्ते, मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हैं The Lallantop. Ramvilas Pasvan केंद्रीय खाद्य और उपभोक्ता मामलों के मंत्री हैं। रविवार को मंत्री जी को सलाद खाने का मन हुआ, रशियन सलाद। पासवान ने अपने स्टाफ को फल लाने भेजा। सलाद बनाने से पहले उन्हें पता चला कि जो सेब लाए गए हैं उन पर मोम की परत चढ़ी हुई है। ये पता चला सेब को धोते हुए। खान मार्केट की एक बड़ी दुकान से ये सेब मंगवाए थे मंत्री जी ने, और वो भी चार सौ बीस रुपया किलो। तो लोगों को दौड़ाया। खाद्य और उपभोक्ता विभाग ने छापा मारा इस दुकान पर। पाया गया कि तकरीबन हर फल पर Wax coating की गई थी, माने मोम की परत चढ़ाई गई थी। अब दुकान पर कानूनी प्रक्रिया के तहत एक्शन लिया जा रहा है। लेकिन इसी के साथ सवाल उठता है कि बैठे बिठाए दुकान वाले ने मोम चढ़ाकर ये आफत क्यों ही मोल ले ली? क्या होती है Wax coating, क्यों होती है, कितनी खतरनाक होती है Wax coating? आइए समझते हैं ये पूरा मामला। सेब या बाकी फलों पर मोम क्यों लगाते हैं? फल और सब्जियां खुद एक हल्की परत मोम की छोड़ते हैं जब वो पेड़ या पौधों पे होते हैं। ये कुदरती तरीका होता है फल और सब्जियों के खुद को सुरक्षित रखने का। लेकिन जब यही फल और सब्जियां तोड़कर अलग कर ली जाती हैं तो इनके जल्दी से जल्दी खराब होने का खतरा होता है। किसान और बागबान इन सब्जियों और फलों को ज्यादा से ज्यादा देर तक मौसम से बचाने के लिए इन पर मोम की परत चढ़ा देते हैं, ताकि जब तक ये फल और सब्जियां बाजार में पहुंचें तब तक खराब ना हो जाएं। महंगे फलों पर मोम चढ़ाना माने Wax coating ज्यादा की जाती है। तो इसमें दिक्कत क्या है? मोम, यही दिक्कत है। कई दशकों पहले शुरू हुई इस Wax coating का सीधा हासिल था उन्हें बाजार तक सुरक्षित पहुंचाना, लेकिन बाद में दुकानदारों ने बना दिया इसे चमक धमक का धंधा। सेब को चमाचम चमकाने के लिए इस पर दबा के मोम की परत चढ़ा दी जाती है, ताकि दूर से ही दिखे कि ये वाले सेब बाकी सेबों की तरह मरगिल्ले से नहीं है। लेकिन कहते हैं ना कि हर चमकती चीज सोना नहीं होती, बस वैसे ही हर चमकता सेब हेल्दी नहीं होता। सेब पर चढ़ाया गया मोम खतरनाक होता है, लेकिन हर मोम नहीं। कुछ मोम की किस्में ऐसी भी होती हैं जिनकी परत चढ़ाने की इजाजत दुनिया भर की संस्थाएं देती हैं, फ्रेशनेस बनाए रखने के लिए। Food Safety and Standard Authority of India F S S A I के मुताबिक वेजिटेबल वैक्स का फल सब्जियों पर प्रयोग हो सकता है। अब सवाल यह है कि इस वाले वैक्स और बाकी वैक्स में फर्क क्या होता है। पहले समझते हैं नेचुरल वैक्स क्या होता है। Carnauba wax queen of wax कहा जाता है। इसे ब्राजील वैक्स या पाम वैक्स भी कहा जाता है। ब्राजील के ट्रॉपिकल खजूर के पत्तों से निकाला जाता है इसे। अगर इसकी मात्रा बढ़ा दें तो इसे शू पॉलिश में भी इस्तेमाल किया जाता है। वैसे इसे ज्यादातर दवा की गोलियों पर इस्तेमाल किया जाता है ताकि मरीज आराम से कैप्सूल या गोलियां निगल सके। सब्जियों पर इस्तेमाल होने वाला कॉमर्शियल वैक्स भी कार्नाबुआ ही होता है।
इस वैक्स को कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में भी खूब इस्तेमाल किया जाता है। मस्कारा, आईलाइनर, लिप ग्लॉस और लिपस्टिक में चमक लाने के लिए कार्नाबुआ वैक्स इसमें मिलाया जाता है। असल में कार्नाबुआ सबसे देर में पिघलने वाला मोम होता है, इसलिए इसे मेकअप के सामान में कंसिस्टेंसी इन्हेंसर के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। अलग से अमेजन पर भी बिकता है। कार्नाबुआ के अलावा दो और तरह के वैक्स नेचुरल माने जाते हैं, बीज वैक्स और शैलैक वैक्स। शहद बनाने की प्रक्रिया में ये मोम बनते हैं और इनकी वैक्सिंग करने की भी परमिशन फूड अथॉरिटीज देती हैं। यूरोपियन फूड सेफ्टी अथॉरिटी यानी ई एस एफ ए ने भी फल और सब्जियों पर Wax coating के लिए कुछ निर्देश दिए हैं। ई एस एफ ए ने अपनी रिसर्च में पाया कि कार्नाबुआ Wax coating को खाने से इंसान का पाचन तंत्र तभी खराब होगा जब वैक्स तय मात्रा से ज्यादा होगा। बाकी किसी तरह का वैक्स खाने लायक नहीं होता है। Material safety data sheet M S D S अंतर्राष्ट्रीय संस्था है और इसने Wax coating को बेहद खतरनाक बताया है, माने कि वैक्स किसी भी हालत में खाया नहीं जाना चाहिए। अब तक आपने समझा कि Wax coating क्या है, क्यों होती है, लेकिन अब सवाल यह है कि कैसे फर्क करें कि कौन सा वैक्स खाने लायक है और कौन सा नहीं। मत कीजिए फर्क, क्योंकि भारत समेत दुनिया भर की फूड अथॉरिटीज कहती हैं कि खाने के सामान पर अगर Wax coating करते हैं तो आपको कागज की चिप्पी लगाकर ग्राहक को बताना होगा कि सामान पर वैक्स माने मोम की परत लगी हुई है। साथ ही आपको यह भी बताना होगा कि वैक्स क्यों लगाया गया है, और ज्यादातर मामलों में ऐसा होता नहीं है। दुकानदार इस्तेमाल करते हैं केमिकल वैक्स, तो ज्यादा दिमाग मत भिड़ाइए। सब्जी और फल को गुनगुने पानी से धोकर ही इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि फल सब्जी खराब होने से बचाने के लिए लगाया गया वैक्स अगर आपने खा लिया और अगर वो नेचुरल वैक्स है और अगर वो तय मात्रा में ही है तो भी रिसर्च बताती है कि वो नुकसान नहीं करेगा, लेकिन इसे खाने के लिए कोई नहीं कहता। इसलिए इतने सारे अगर मगर में मत पड़िए। सेब वगैरह धोकर ही खाइए, स्वस्थ रहेंगे, सुखी रहेंगे। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए, यूट्यूब पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा एंड्रॉयड ऐप भी आ चुका है, उसे भी इंस्टॉल कर लीजिए। हमारा इंस्टाग्राम पेज भी एक्टिव हो चुका है, उसे भी लाइक कीजिए। मैं हूं सुमित और कैमरे के पीछे मेरे साथ हैं जेरी। शुक्रिया।